Assessment of learning में Measures of central tendency में हम बात करने वाली हैं, जानने वाले हैं और समझने वाले हैं mean की, median की एंड mode की। तो देखिए mean median mode आपके लिए कुछ नया नहीं होगा, क्योंकि स्कूल टाइम में आपने math के जो क्वेश्चन किए होंगे या आपने इकोनॉमिक्स में स्टैट्स किया होगा तो वहाँ पर mean median mode इसके बारे में आपने जाना होगा, समझा होगा और इस तरह के जो क्वेश्चन आए होंगे उसको भी सॉल्व किया होगा। लेकिन यहाँ पर B.Ed में हम इसके प्रैक्टिकल पार्ट्स की बात नहीं करेंगे, कैसे इसको सॉल्व करते हैं, इसका क्या फॉर्मूला है, हम उसकी बात नहीं करेंगे। हम यहाँ पर इसके थ्योरेटिकल पार्ट की बात करेंगे। हम जानेंगे, समझेंगे कि mean क्या है, median क्या है, mode क्या है, इसके क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं और इसके यूजेस क्या हैं। हम इन पॉइंट्स पर बात करेंगे। तो विडियो को आखिरी तक देखिए ताकि आप इजी वर्ड्स में आप समझ सकें कि mean median mode है क्या, इसके क्या यूजेस हैं। तो लास्ट में अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा। तो विडियो को हम शुरू करते हैं। और देखिए, जब हम Measures of central tendency या केंद्रीय प्रवृत्ति के माप की बात करें तो it helps you find the middle और average of a data set, कि यह आपको डेटा सेट का मध्य या औसत ढूंढने में मदद करता है। आपके पास जब भी कोई टेबल आती है, ठीक है, टेबल का मतलब आपको जब भी कोई नंबर्स दिए होते हैं तो वहाँ पर उसका क्या मिडिल है, ठीक है, उसका क्या एवरेज है, तो उसको आप कैसे जानते हैं, इसी central tendency में mean median mode के थ्रू ही आप उसको जानते हैं। तो its three most common measures are mean, median and mode. अब एक एक करके हम इनकी बात करते हैं। सबसे पहले अगर mean की बात करें तो देखिए mean या माध्य, इसको आप एक अगर आप इसको वर्ड में अगर आप जाने समझे तो इसको आप कह सकते हैं कि एवरेज, ठीक है। The average taken for a set of numbers is called a mean, की संख्याओं के समूह के लिए लिया गया औसत माध्य कहलाता है। Add all of the numbers together and divide the sum by the total numbers of value, की सभी संख्याओं को एक साथ जोड़ें और योग को मानों की कुल संख्या से विभाजित करें। The result is the mean और एवरेज स्कोर, की परिणाम माध्य या औसत स्कोर है। तो देखिए अभी तक अगर नहीं समझ में आया तो आप इस एग्जाम्पल से समझ सकते हैं। हमने कुछ नंबर्स लिए, ठीक है, 2 4 6 8, ये हमने टोटल 4 नंबर्स लिए, ठीक है। अब क्या करेंगे, इन 4 नंबर्स को हम जोड़ देते हैं। 2 प्लस 4 प्लस 6 प्लस 8, टोटल कितने हो गए, 20 हो गए, ठीक है। अब 20 को हमें किससे डिवाइड करना है, 4 से डिवाइड करना है। 4 से क्यों, क्योंकि टोटल नंबर कितने हैं, 4। अब फोर, फोर को हम 20 से डिवाइड करेंगे और टोटल हमारे पास रिजल्ट क्या आया, 5। तो 5 क्या हो गया, 5 को हम कहेंगे एवरेज और mean, ठीक है। तो यहाँ पर आप समझ चुके होंगे कि mean क्या है, ये एवरेज है। एवरेज कैसे निकाला जाता है, टोटल जितने भी नंबर हैं उनको प्लस करके, ठीक है, टोटल जितना नंबर आता है, ठीक है, जैसे 2 प्लस 4 प्लस 6 प्लस 8, इनको प्लस किया तो 20 आया और इस 20 को टोटल नंबर से हम क्या करेंगे, इसको डिवाइड करेंगे तो क्या होगा, mean या माध्य निकल जाता है, ठीक है।
और इसके यूजेस और कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करें, the mean is the average of all the numbers divided by the total numbers of numbers की माध्य सभी संख्याओं के औसत को कुल संख्याओं में से विभाजित करने पर प्राप्त होता है, आपको पता चल गया होगा। The mean can be calculated for any set of numerical data कि कोई भी न्यूमेरिकल डाटा है, कोई भी संख्यात्मक डाटा है, तो किसी भी सेट के लिए माध्य की गणना आराम से की जा सकती है। टोटल जो नंबर्स हैं, ठीक है, उन नंबर्स को ऐड करने के बाद क्या होगा, आ, उसको टोटल नंबर से डिवाइड कर देंगे, जो भी आ, लास्ट में आ, स्कोर होगा उसको टोटल नंबर से हम डिवाइड कर देंगे, तो हमारा क्या निकल जाएगा, mean निकल जाएगा। तो it is the most reliable measures of central tendency के केंद्रीय प्रवृत्ति का सबसे विश्वसनीय माप है। It takes into account each item in the set of data कि इसमें डाटा में जितने भी नंबर्स हैं सभी नंबर्स को लिया जाता है, सभी नंबर्स को ऐड किया जाता है और उस फिर उससे क्या किया जाता है, डिवाइड किया जाता है, तो फिर क्या निकलता है, जो एक्चुअल स्कोर है, टोटल जो ऐड करने के बाद जो टोटल स्कोर है वो निकलता है। तो इसलिए इसको हम कहते हैं कि ये बहुत ज़्यादा रिलायबल है और इसमें जो भी नंबर्स हैं, ठीक है, सभी को इसमें शामिल किया जाता है। median की बात करें, the middle value in the data set is called the median की डेटा सेट में मध्य मान को माध्यिका कहा जाता है। तो अब क्वेश्चन आता है कि मिडिल वैल्यू क्या है। मिडिल वैल्यू टोटल जितने भी नंबर्स हैं, ठीक है, उसमें जो बीच का जो नंबर है, ठीक है, उसको हम क्या कहते हैं, मिडिल वैल्यू कहते हैं। आ, इसको कैसे निकालते हैं, place all the given numbers in ascending या डिसेंडिंग ऑर्डर, कि जो भी नंबर हैं आप उसको असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर, आरोही या अवरोही क्रम में रखते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद आप क्या करते हैं, the next step is to find the middle number on the list की। फिर आप देखेंगे कि लिस्ट में मिडिल नंबर कौन सा है, उसे ही हम क्या कहते हैं, median, ठीक है। एग्जाम्पल्स इसको समझ लेते हैं। टोटल नंबर क्या है, four two eight ten nineteen, ठीक है। अब इन नंबर्स को हम क्या करेंगे, असेंडिंग या डिसेंडिंग। तो यहाँ पर हम इसको क्या कर रहे हैं, इसको असेंडिंग ऑर्डर में हम रख रहे हैं, ठीक है, टू फोर एट टेन नाइनटीन। अब देखते हैं इनमें से सेंट्रल में कौन है, मिडिल में कौन है। टोटल फाइव नंबर है ना, तो जो थर्ड जो क्या आ गया एट, एट यहाँ पर क्या है, बिल्कुल मध्य में है, ठीक है। तो यहाँ पर जब हम median की बात करेंगे तो median क्या होगा, एट होगा, ठीक है। So the middle number eight is the median here. तो यहाँ पर मिडिल नंबर कौन सा है, एट है, ठीक है। अब आपके सामने क्वेश्चन आएगा ना कि एट मिडिल नंबर क्या है, तो देखिए टोटल नंबर कितने हैं, टोटल नंबर फाइव है, ठीक है। इसको हमने असेंडिंग ऑर्डर में रख लिया। अब इस फाइव में से जो एट है इसका नंबर क्या आ गया, टू वन हो गया, फोर टू हो गया और एट क्या हो गया, थ्री, ठीक है। तो जो मिडिल नंबर कौन सा हुआ, एट हुआ। तो इस तरह से median को निकाला जाता है। और इसके यूजीस अगर हम इसकी बात करें तो Median is the midway value in a list of numerically sorted numbers from smallest to largest की माध्यिका सबसे छोटी से लेकर, क्योंकि हम इसको असेंडिंग ऑर्डर में जब रख रहे हैं तो सबसे छोटी से लेकर सबसे बड़ी तक संख्यात्मक रूप से क्रमबद्ध संख्याओं की सूची में मध्यमान है। There is a unique median for each data set की जितनी भी डाटा है उसका जो मिडिल uh, नंबर होगा वही होगा median. तो प्रत्येक डाटा सेट की एक अद्वितीय माध्यिका होती है, ठीक है, एक यूनिक median होता है। It is not applicable to qualitative data, ये गुणात्मक डाटा पर लागू नहीं होता, ये किस पे होता है, क्वालिटेटिव, ये होता है क्वांटिटेटिव पे। It is used when the data are ordinal, कि इसका उपयोग तब किया जाता है जब जो डाटा है वो एक क्रम सूचक हो, ठीक है, मतलब अलग-अलग हम कहते हैं ना कि एक संख्या में और फिर उसको हम क्या करेंगे, असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में उसको हम सेट करेंगे और फिर उसमें जो मिडिल नंबर होगा वो क्या होगा हमारा median. Mode की बात करें लास्ट में, तो Mode क्या है, रिपीटेड नंबर है। The number that occurs the most in a given list of number is called a mode. की संख्याओं की दी गई जो जितनी भी संख्याएं दी हुई है, ठीक है, चाहे फाइव नंबर है चाहे टेन नंबर है, जो नंबर बार बार रिपीट हो रहा है उसे ही हम Mode कहते हैं। तो it show the frequency of occurrence की ये घटना की आवृत्ति को दर्शाता है। We can have more than one mode और नो Mode एट ऑल, की जो भी नंबर्स हमें दिया हो गया है, डाटा दिया गया है, उसमें एक से ज़्यादा भी Mode हो सकते हैं या कोई Mode भी नहीं हो सकता। तो इसको भी एग्जांपल से हम समझ लेते हैं। देखिए सामने नंबर्स दिए गए हैं, ठीक है, three three five six seven seven eight one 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 four five six. अब हमें ये देखना है कि कौन सा नंबर ज़्यादा रिपीट हो रहा है। अगर हम थ्री की बात करें तो ये टू टाइम्स रिपीट हो रहा है, फाइव भी टू टाइम्स, सिक्स भी टू टाइम्स, सेवन भी two time, eight one time, one three times, four one times. तो सबसे ज़्यादा रिपीट कौन सा हो रहा है, नंबर वन हो रहा है। तो वन बार बार रिपीट हो रहा है, तो इसलिए वन क्या हुआ, Mode हुआ, ठीक है। इसके यूजेस अगर हम बात करें, the mode is the value of the number that appears the most frequently in the list की बहुलक उस संख्या का मान है जो सूची में सबसे अधिक बार दिखाई देता है, ठीक है। इसका उपयोग तब किया जाता है जब किसी वितरण में सबसे अधिक बार होने वाली प्रतिक्रिया संख्या या अवलोकन को हमें जानना होता है, तब हम इसका यूज करते हैं। तो इस वीडियो में हमने बात की mean क्या होता है, ठीक है, median क्या होता है और Mode क्या होता है, उनको कैसे निकाला जाता है, उनके क्या यूजेस हैं। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। आप सबका बहुत-बहुत धन्यवाद।